So hey guys, welcome back to our new video. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि अपने वीडियो को यूट्यूब में कैसे अपलोड करें सही तरीका से। अपलोड तो सभी कोई कर देते हैं, लेकिन सही तरीका से एसईओ को देखते हुए, यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन को देखते हुए कैसे अपलोड करना है। अगर आप भी नहीं जानते कि अपने वीडियो को सही तरीका से कैसे अपलोड करना है यूट्यूब में, आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए गाइज बिना देर के अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं कुछ नया। बहुत सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जो अपलोड करते हैं अपने वीडियो को यूट्यूब में, लेकिन उनका व्यूज़ ही नहीं आता, क्योंकि वो सही तरीके से अपलोड करते ही नहीं है, एसईओ को देखते हुए अपलोड नहीं करते हैं। तो बोलते हैं कि हमारा व्यूज़ ही नहीं आ रहा है, ये वो वो डिमोटिवेट होकर अपना चैनल छोड़ देते हैं या फिर उस पर काम करना ही बंद कर देते हैं, क्योंकि वो सोचने लगते हैं कि अब हमसे नहीं होने वाला। तो ऐसा कुछ नहीं है, इसमें थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है। एक साल दो साल उस YouTube की क्राइटेरिया को पूरा करना होता है, चार हज़ार घंटा वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर। तो मेन है कि हम अपने वीडियो को अपलोड कैसे करें YouTube में। अगर आप भी नहीं जानते हैं तो चलिए बिना देर के अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग चलेगा, आप वहां से देख के सीख सकते हैं। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपना यूट्यूब चैनल ओपन कर लेना है। यूट्यूब चैनल ओपन करने के बाद आपको प्लस का आइकन दिख रहा होगा नीचे, उस पर क्लिक कर देना। आपको तीन ऑप्शन दिख रहा होगा, वीडियो, लाइव, पोस्ट। तो आपको वीडियो पोस्ट करना है, वीडियो में क्लिक करना है, आपको स्क्रॉल करना है, आपको जिस वीडियो को भी पोस्ट करना होगा आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद टाइटल आपको अपने कंटेंट के अकॉर्डिंग लगाना है। जिस कंटेंट से भी आप YouTube video बनाए हैं उसी के रिलेटेड आपको यहाँ पे टाइटल डालना है। तो चलिए फटाफट मैं अपना लगा देता हूँ। मेरा वीडियो है कि इंस्टाग्राम में व्यूज़ कैसे पाएँ, how to get views on Instagram. याद रहे कि फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होना चाहिए। हमारा जो टाइटल है वो कुछ अट्रैक्टिव लगता है। वो टाइटल हिंदी में भी लगाना है, हिंदी में भी देखना आपको कि बहुत सारे ऐसे क्रिएटर्स या यूज़र्स हैं जो हिंदी में देखना पसंद करते हैं, आपका टाइटल समझ में आना चाहिए उनको। तो चलिए हम यहाँ पे हिंदी में भी लिख देते हैं, इंस्टाग्राम में व्यूज़ कैसे लाएं। आप यहाँ पे और अपना टाइटल लिख सकते हैं। याद रहे आपका जो विजिबिलिटी है वो अनलिस्टेड होना चाहिए। आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है, आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है और कट करके आपको आ जाना है वाई टी स्टूडियो में। तो चलिए मैं अपना वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेता हूँ। सो वाई टी स्टूडियो में आने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो वीडियो अपलोड किए हैं उधर अपलोड होता रहेगा और यहाँ पे आपको एडिट करना है, डिस्क्रिप्शन वगैरह लगाना है। नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा कंटेंट का, उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आप, आप जो वीडियो वहाँ पे पोस्ट किए हैं वो यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हम अपना वीडियो पोस्ट किए हैं वो वीडियो यहाँ पे शो कर रहा है। तो आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, उसके बाद एडिट वीडियो पे क्लिक करना है और आपको जो यहाँ पे टाइटल आप लगाए हैं उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है।
और इसको कॉपी करके अपने डिस्क्रिप्शन में लगा देना है। और आपको यहाँ से हैशटैग भी लगाना है अपने कंटेंट के रिलेटेड, जिस कंटेंट के रिलेटेड आप अपना YouTube video बनाए हैं उसी के रिलेटेड आपको यहाँ पे हैशटैग लगाना है। तो चलिए, मेरा था कि इंस्टाग्राम में व्यूज़ कैसे लाएँ, तो मैं उसके रिलेटेड अपना हैशटैग यहाँ पे लगाऊंगा। चलिए गाइस, एज अ एग्जांपल मैं आपको हैशटैग लगाना बता रहा हूँ अपने कंटेंट के रिलेटेड। तो मेरा यहाँ पे इतना हैशटैग काफ़ी है। और यहाँ पे आप अपना डिस्क्रिप्शन में लिंक वगैरह ऐड कर सकते हैं, बट मुझे अभी नहीं करना, सो मैं इतना ही रहने देता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ लिख दे रहा हूँ, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आप और भी कुछ अपना लिंक वगैरह लगा सकते हो, बट मुझे नहीं लगाना। विजिबिलिटी को अभी कुछ नहीं करना है। ऑडियंस का आपको यहाँ पे no it's not made for kids आपको सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे आपको टैग लगाना है अपने कंटेंट के ही रिलेटेड। आप अपना वीडियो जिस कंटेंट के हिसाब से बनाएं उसी के रिलेटेड आपको यहाँ पे टैग्स भी लगाना है। चलिए मैं अपने यहाँ टैग्स लगा देते हैं। अगर आपको टैग्स पता नहीं चल रहा कि कैसे लगाएं तो एक ट्रिक है, आपको यूट्यूब में जाना है। यूट्यूब में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है how to get views on Instagram. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत सारा सर्च बार में आ गया है ऑप्शन जो ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र सर्च करते हैं। तो यहाँ से हम अपना देख के और फटाफट लगा ले रहे हैं। सो गाइज, मेरा टैग्स हो गए। और यहाँ पे आपको देखना है कैटेगरी, कैटेगरी आपका क्या है, जो आपका कंटेंट है, नीश है, वो किस रिलेटेड से है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैटेगरी को आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मेरा है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में, तो मैं उसे सेलेक्ट कर लिया हूँ। आपका क्या है, ऑटो व्हीकल्स है या फिर कॉमेडी, एजुकेशन, इंटरटेनमेंट, जो भी है आपका, उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। एंड बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे थंबनेल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए मैं अपना थंबनेल बना लिया हूँ, कोई भी थंबनेल लगा के बताता हूँ।
जैसे कि ये हमारा थंबनेल है, इस एज एग्जांपल मैं बता रहा हूँ आपको। तो मैं इस थंबनेल को लगा दिया एंड आपको नेक्स्ट करना है कि आपको विजिबिलिटी जो है उसको पब्लिक कर देना है। जब तक आप पब्लिक नहीं करोगे आप, आपका जो वीडियो है वो पोस्ट नहीं होगा। तो पब्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेव का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर सेव कर देना है। आपका जो वीडियो है वो अपलोड हो जाएगा। तो जैसा कि देख सकते हैं गाइस, जो हमारा वीडियो है अपलोड हो चुका है। तो गाइज यही स्टेप्स था। तो इन स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप भी अपना वीडियो पोस्ट कर सकते हो। आपको इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा तो शेयर करें एंड चैनल पर नहीं तो प्लीज़ SUBSCRIBE करें और वीडियो पसंद आया होगा तो प्यारा सा लाइक करें। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।